Hello students, this is Aditya Gaur. आज म्यूज़िक में हम एक नया टॉपिक लेंगे जो है कण। तो कण एक प्रकार का स्वर है और कण का अर्थ क्या है? तिनका। इंग्लिश में आप इसको पार्टिकल भी कहते हैं। तो जैसे पार्टिकल बहुत छोटा होता है, सूक्ष्म होता है, उसी तरह से जो कण स्वर है वह बहुत सूक्ष्म रूप में प्रयोग किया जाता है, यानी कि तिनके जितना प्रयोग किया जाता है। तो जब हम किसी स्वर को तिनके जितना प्रयोग करें, बहुत छोटे रूप में, सूक्ष्म रूप में प्रयोग करें, तो वह कण स्वर कहलाता है। तो यहीं पर आपको इसकी परिभाषा भी लिख के दी गई है। जब किसी स्वर को तिनके जितना प्रयोग किया जाए तो वह कण स्वर कहलाता है। और कण स्वर दो प्रकार के होते हैं, पूर्व लगन कण और अनुलगन कण। तो पूर्व लगन कण जब हम किसी स्वर से पहले किसी एक स्वर को सूक्ष्म रूप में प्रयोग करें तो वह पूर्व लगन कण कहलाता है। यानी कि जो मूल स्वर होगा, तो मूल स्वर से पहले अगर हम कण स्वर को प्रयोग कर रहे हैं तो वह पूर्व लगन कण होगा। और कण स्वर को कैसे लिख के दिखाया जाता है? मूल स्वर को आप बड़ा लिखकर दिखाएँगे और उसके अगर पूर्व लगन कण है तो उसके लेफ्ट हैंड में उल्टे हाथ पर हम छोटे से स्वर को लिखकर दिखाएँगे। जैसे हम मैथमेटिक्स में स्क्वायर लिखते हैं, उसी तरह से यहाँ पे आप मूल स्वर से पहले कण स्वर जो आप ले रहे हैं उस कण स्वर को लिखेंगे और वो स्क्वायर की तरह बहुत छोटा, मूल स्वर बड़ा बड़े रूप में लिखा जाएगा और उससे पहले जो आपका कण स्वर है उसको सूक्ष्म रूप में लिख के दिखाएँगे। जैसे यहाँ पे आपको मैं एक बार और लिख कर दिखा रहा हूँ, एक कण स्वर और लिख के दिखाते हैं। जैसे सपोज कीजिए हमने गा स्वर लिया है और गा से पहले हमें कण स्वर प्रयोग करना है, तो गा से पहले हमने रे स्वर का प्रयोग किया, तो गा मूल स्वर है और कण स्वर क्या है? रे। तो गा से पहले रे को लेफ्ट हैंड में बहुत छोटे से रूप में करके लिख के दिखाया है। तो यह इसका लिखने का तरीका हो गया। और इसको गाते कैसे हैं वो हम अभी आपको आगे चल के बताएँगे। तो जब हम कण स्वर को मूल स्वर से पहले प्रयोग करते हैं तो वह पूर्व लगन कण कहलाता है। इसी प्रकार से जब हम कण स्वर को मूल स्वर के बाद अगर प्रयोग किया जाए तो वह अनुलगन कण कहलाता है। कण स्वर अगर मूल स्वर से पहले प्रयोग हो रहा है तो पूर्व लगन कण कहलाता है, और कण स्वर अगर मूल स्वर के बाद प्रयोग किया जा रहा है तो वह अनुलगन कण कहलाता है। जैसे यहाँ पे भी आपको देखिए, जो मूल स्वर है उसको हमने बड़े रूप में लिखा है और जो कर्ण स्वर है उसको हमने राइट हैंड साइड में स्क्वायर की तरह छोटा सा राइट हैंड साइड में बहुत छोटे से रूप में लिख के दिखाया है। राइट हैंड साइड में क्यों लिखा है, बाद में क्यों लिखा है? क्योंकि अनुलगन कण में कर्ण स्वर बाद में आता है। और यहाँ पे हमने लेफ्ट में क्यों लिखा था? क्योंकि पूर्व लगन कण में जो कर्ण स्वर है वह मूल स्वर से पहले आता है। तो आपको अनुलग्न कण का एक एग्जाम्पल और देते हैं। जैसे गा ही स्वर हमने लिया है और गा में हमें अनुलग्न कण का प्रयोग करना है, तो गा के बाद जो स्वर है उसको हमने बहुत छोटे से गा को बड़ा लिख के दिखाया और गा के राइट हैंड साइड में माँ को जैसे हम स्क्वायर लिखते हैं मैथमेटिक्स में, इस तरह से हमने छोटा सा लिख के दिखाया। तो कण स्वर कितने प्रकार के हैं? दो प्रकार के होते हैं कण स्वर, पूर्वलगन कण और अनुलग्न कण। पूर्वलगन कण अगर कण स्वर मूल स्वर से पहले प्रयोग किया जा रहा है तो वह पूर्वलगन कण कहलाता है, और अनुलग्न कण जब कण स्वर मूल स्वर के बाद प्रयोग किया जा रहा है तो वह अनुलग्न कण कहलाता है। अब इसको किस तरह से गाते हैं, इसका एक छोटा सा रूप हम आपको, जैसे जब हम पूर्व लगन कण स्वर गाएंगे तो उसको कैसे गाते हैं। जैसे हमने पहले सा गाया, मैं आपको पहले प्लेन सा गा के दिखा रहा हूं, इसमें किसी और स्वर की आवाज नहीं आएगी। सा, तो यहाँ पे केवल एक ही स्वर में गाया सा, सा। लेकिन अगर हम सा से पहले नी स्वर का प्रयोग करें, वो भी बहुत शॉर्टली, बहुत सूक्ष्म रूप में, सा, तो देखिए यहाँ पे सा की आवाज डाउन से अप होती हुई आई थी, लेकिन जब हमने नी स्वर को गाया तो बहुत थोड़ा सा गाया था सा, जबकि हमने जब प्लेन गाया था तो सिर्फ सा की आवाज आ रही थी सा, लेकिन जब नी स्वर का हमने कर लिया तो आवाज कैसी हो गई, सा। ये मैंने आपको बहुत स्लोली गाकर सुनाया था। इसी तरह से जब अनुलग्न कर्ण स्वर में सा के बाद हम कर्ण स्वर को गाएंगे, सा, आवाज सा की ही है, लेकिन सा के बाद हमने रे को टच किया, रे की आवाज को टच किया, जबकि पूर्व लगन कर्ण में हमने सा से पहले नी की आवाज को टच किया था, और अनुलग्न कर्ण स्वर में हम सा के बाद रे को टच कर रहे हैं, सा। ऐसे ही अब पूर्व लगन कर्ण स्वर दोबारा से सुनिए आप, सा, और अनुलग्न सा। तो जब हम कर्ण स्वर को मूल स्वर से पहले गाते हैं तो वह पूर्व लगन कर्ण कहलाता है, और जब हम कर्ण स्वर को मूल स्वर के बाद गाते हैं तो वह अनुलग्न कर्ण स्वर कहलाता है। इसके लिए पूर्व लगन कर्ण स्वर और अनुलग्न कर्ण स्वर को सीखने के लिए हम अलंकार में एक प्रैक्टिस करते हैं। जैसे सबसे पहले हम आपको प्लेन अलंकार गा के सुना रहे हैं। सा रे गा मा पा धा नी सा। यहाँ पे ये अलंकार बिल्कुल प्लेन था, केवल एक ही स्वर की आवाज आ रही थी। लेकिन अगर हम इन्हीं स्वर से पहले उनके कर्ण स्वर को गाना आरंभ कर देंगे तो वह पूर्व लगन कर्ण का अलंकार कहलाएगा। कैसे? सा रे गा, मा, पा, धा, नी, सा। यहाँ पे आपको दो दो स्वरों की आवाज़ सुनाई दे रही होगी। दोबारा से सुनिए। सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। तो हम हर स्वर से पहले उसके कर्ण स्वर को गा रहे हैं। तो जब कर्ण स्वर मूल स्वर से पहले गाया जाए तो वह पूर्व लगन स्वर, पूर्ण लग, पूर्ण लगन कर्ण, पूर्व लगन कर्ण, सॉरी। इसी तरह से जब हम कर्ण स्वर को मूल स्वर से बाद गाते हैं तो वह अनुलगन कर्ण स्वर कहलाता है। कैसे? सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। यहाँ पे कर्ण स्वर की आवाज़ मूल स्वर के बाद आ रही थी। तो मैं आपको तीनों अलंकार एक बार गा के सुनाता हूँ। पहले जो अलंकार हम गाएँगे, आरोह जो गाएँगे, वह बिल्कुल प्लेन होगा, एक ही स्वर की आवाज़ आएगी, कोई कर्ण स्वर हम उसमें नहीं गाएँगे। सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। इसमें कोई भी कर्ण स्वर हमने नहीं गाया। अब पूर्व लगन कर्ण स्वर गा के गाएँगे। सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। तो यहाँ पे हर स्वर से पहले हम उसके कर्ण स्वर को गा रहे थे। अब हम कर्ण स्वर के बाद, मूल स्वर के बाद कर्ण स्वर को गाएँगे, यानी कि अनुलगन कर्ण। सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा। तो यह अनुलगन कर्ण कहलाया। तो एक बार दोबारा से हम रिवाइज कर लेते हैं। कर्ण स्वर यानी कि जिन स्वरों को हम तिनके जितना प्रयोग करें वह कर्ण स्वर कहलाता है। और कर्ण स्वर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, पूर्व लगन कर्ण और अनुलगन कर्ण। तो जब हम कर्ण स्वर को मूल स्वर से पहले प्रयोग करेंगे तो वह पूर्व लगन कर्ण कहलाएगा, और जब हम कर्ण स्वर को मूल स्वर के बाद में प्रयोग करेंगे तो वह अनुलगन कर्ण कहलाएगा। यह क्वेश्चन आपका टू मार्क्स में आता है और इसमें एमसीक्यूज भी आ सकते हैं, तो इसको आप याद कीजिए। और इसके बाद कर्ण स्वर के बाद इसी से मिलते जुलते दो टॉपिक और हैं, वो हम आपको आगे की क्लास बताएंगे। आज का आपका टॉपिक यहीं फिनिश होता है। Thank you.